तो सबसे पहले देखो नाइट्रोजन फिक्सेशन के दौरान ना होगा क्या, एक मिनट, ठीक है। नाइट्रोजन फिक्सेशन के दौरान कैसे एक राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया, मैंने बोला ना कि हमें पढ़ना है बेटा कैसे एक बैक्टीरिया जिसका नाम राइजोबियम है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा। तो मैंने आपको बोला है कि एटमॉस्फेयर में बेटा जो नाइट्रोजन है ना वो ट्रिपल बॉन्ड से जुटा है। एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन है बेटा वो ट्रिपल बॉन्ड से जुटा है। अगर आप देखोगे जो नाइट्रोजन होता है वो 78% जो नाइट्रोजन है एटमॉस्फेयर में वो कैसा है, वो डाई एटॉमिक फॉर्म में है, यानी कि जो नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल है वो आपस में ट्रिपल बॉन्ड से जुटे हैं। और इस ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ना बेटा इतना आसान नहीं, कोई भी बेटा बैक्टीरिया, आ, कोई भी प्लांट, कोई भी एनिमल, कोई भी फंगस इस ट्रिपल बॉन्ड को, कोई भी बेटा प्रोटिस्टा किंगडम इस ट्रिपल बॉन्ड को नहीं तोड़ सकता। मैंने पिछले क्लास में भी बताया था कि कोई भी बेटा ऑर्गेनिज्म, कोई भी प्लांट इसे नहीं तोड़ सकता है इस ट्रिपल बॉन्ड को। इस ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ने का कैपेसिटी केवल और केवल एक्सक्लूसिव क्राइटेरिया, इस ट्रिपल बॉन्ड को केवल और केवल मोनेरा किंगडम के कुछ मेंबर ब्रेक कर सकते हैं। जो मोनेरा किंगडम के मेंबर हैं वो बेटा उसके कुछ मेंबर, सारे मेंबर नहीं। मैंने पिछले क्लास में बताया था कि मोनेरा किंगडम के सारे मेंबर ट्रिपल बॉन्ड को एन और एन, जो डायएटॉमिक नाइट्रोजन है उसके ट्रिपल बॉन्ड को नहीं तोड़ सकते। केवल बेटा याद क्या रखना है, फ्यू मोनेरा किंगडम। अगर क्वेश्चन आया कौन सा किंगडम तोड़ेगा, आंसर बेटा ओनली मोनेरा किंगडम। और मोनेरा किंगडम के सारे मेंबर नहीं, फ्यू मेंबर। ठीक है, तो थोड़ा लैग करेगा क्योंकि अभी यहाँ बारिश का माहौल बन रहा है, बारिश हो रही है बाहर में, तो थोड़ा सा आवाज थोड़ा सा लैग करेगा। ठीक है, मैं रुक जाऊंगा जब आवाज लैग करेगा। सेकेंड चीज, सेकेंड चीज मोनेरा किंगडम में ऐसा क्या है कि जो उसका सिंपल आंसर है बच्चा, उसके अंदर में एक स्पेशल एंजाइम है जिसके नाम है नाइट्रोजिनेज। एजेटोबैक्टर कैसे कर लेता है, एनाबेना कैसे कर लेता है नाइट्रोजन फिक्सेशन, ऐसा क्या खासियत है? तो उसका सिंपल आंसर है कि उस मोनेरा किंगडम के मेंबर में एक एंजाइम पाया जाता है नाइट्रोजिनेज। इसी को डिटेल से हम लोग पढ़ने वाले। ये जो कहानी है एनसीईआरटी में पूरा फिगर के फॉर्म में दे रखा है, इसी कहानी को हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे ना। देखते एनसीईआरटी में काफ़ी डिटेल से दे रखा है और हम लोग इस डिटेल को पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखिए ध्यान से ध्यान से। एनसीईआरटी में देखोगे आप फिगर बनाओ, मैं पेज नंबर देखने की कोशिश करूँ तो एनसीईआरटी में आप देखिएगा पेज नंबर 203 203 पेज नंबर पे चार फिगर बने हुए। सबसे पहले देखिए, आपने लेग्यूम प्लांट के रूट का फिगर बनाया। हमने लेग्यूम प्लांट लिया और उसका बेटा हमने बना दिया लेग्यूम जो प्लांट है उसका मैंने बना दिया एनाटॉमी ऑफ़ रूट। ये रूट का इपिडर्मिस है, ये रूट का इपिडर्मिस है, ध्यान से सुनिए, ये रूट का इपिडर्मिस है। इस इपिडर्मिस से ध्यान से देखिए, इस इपिडर्मिस से, इस इपिडर्मिस से ओरिजिनेट होगा बेटा रूट हेयर। आपको बताया है कि जो रूट हेयर होता है कुछ अलग नहीं है, वो नया सेल नहीं है, वो क्या है, इसी इपिडर्मिस का एक्सटेंशन को कहते हैं हम लोग root hair. This is the root hair. Epidermis के सभी सेल में रूट हेयर नहीं पाया जाता। कैसा नेचर होता है, ये होता है एक सेल का बना है। एक्चुअली में तो ये बेटा सेल ही नहीं, रूट हेयर तो एक्चुअली में इपिडर्मिस का एक्सटेंशन है। इपिडर्मिस अपने आप को एक्सटेंड करके क्या बना लेगा, रूट हेयर। ठीक है, स्टेम में पाया जाता है। जब स्टेम में पाया जाएगा हेयर लाइक प्रोजेक्शन, नाम बताइए, आपने एनाटॉमी पढ़ा होगा, तो स्टेम में हेयर लाइक प्रोजेक्शन पाए जाते हैं जिसे आप स्टेम हेयर कहते हैं। बताइए उसका नाम क्या होता है? The stem hair is known as, किसी बच्चे को मालूम है तो उसे ट्राइकोम्स कहते हैं। हाँ करेक्ट, उसे ट्राइकोम्स कहते हैं। ठीक है, लेकिन मृणाल, ट्राइकोम्स मल्टी सेलुलर होता है, मल्टी सेलुलर होता है, एनसीईआरटी का वर्ड है। अब देखिए इपिडर्मिस के अंदर में मिलेगा मल्टी लेयर्ड कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स के जो सेल होते हैं वो लूजली अरेंज होते हैं, और सेकंड जो कॉर्टेक्स के सेल है वो मल्टी लेयर्ड है, मल्टी लेयर्ड है, मल्टी लेयर्ड है। याद रखिए यहां पर ये कॉर्टेक्स का सेल है, मल्टी लेयर्ड। कॉर्टेक्स का जो सबसे लास्ट लेयर है, जो कॉर्टेक्स का सबसे लास्ट लेयर है इसे कहते हैं इंडोडर्मिस। कॉर्टेक्स का जो सबसे लास्ट लेयर है इसे कहते हैं endodermis. The last layer of cortex is called endodermis, जिसके सेल वॉल में मैंने बेटा थिक बना दिया, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड। अगर आप एनसीईआरटी को देखिएगा, क्लास इलेवेंथ के एनसीईआरटी को, तो एनसीईआरटी ने लिखा है बेटा वह सेल कैसे होता है, बैरल शेप्ड का होता है, डमरू नुमा। एनसीईआरटी को देखिए बेटा बैरल शेप्ड का लिखेगा, और उसके अंदर सुबेरिन नाम के केमिकल का डिपोजिशन होता है एक स्ट्रिप के फॉर्म में, जिसे कहते हैं कैस्पेरियन। अच्छा ठीक है, आवाज आ रही है, आ रही है, आ रही है। इंटरनेट का इशू हुआ था, इंटरनेट से कट गया था। चलो ठीक है, अब मुझे वापस से फिगर बनाना पड़ेगा। चलो वापस से मुझे फिगर बनाना पड़ेगा। चलो ठीक है, वापस से बना लेता हूं। तो फटाफट देखो, सबसे पहले मैंने बोला कि लेग्यूम प्लांट का हम लोग रूट का एनाटॉमी बना रहे हैं। तो एनाटॉमी में सबसे पहले ये हमने बना दिया, सबसे पहले हमने ये बना दिया, it is a epidermis, this is the epidermis. Epidermis के कुछ सेल से ओरिजिनेट होगा, एपिडर्मिस के कुछ सेल से ओरिजिनेट होगा, it is called the root hair. Epidermis के कुछ सेल से ओरिजिनेट होगा रूट हेयर, ये रूट हेयर है। एपिडर्मिस के अंदर होगा मल्टी लेयर्ड कॉर्टेक्स जो कि लूजली अरेंज्ड है, मल्टी लेयर्ड कॉर्टेक्स है जो कि लूजली अरेंज्ड है। और कॉर्टेक्स का जो सबसे लास्ट लेयर है, सबसे लास्ट लेयर है, इसे कहते हैं इंडोडर्मिस। इंडोडर्मिस जो बैरल शेप्ड का होता है, उसमें कैस्पेरियन स्ट्रिप पाया जाता है। And inner one is a pericycle, inner one उसके अंदर में होता है पेरिसाइकल। ठीक, अब ध्यान से सुनना, कहानी क्या है, स्टेप वाइज एकदम चल रही। सबसे पहले यहां पर देखिए, ये ग्रीन वाला जो है ये आपका राइजोबियम बैक्टीरिया है, ये राइजोबियम बैक्टीरिया मिट्टी में। Step number one, step number one, The root will release some chemical. जो रूट है वो कुछ केमिकल्स रिलीज करेगा, जिस केमिकल के चलते बैक्टीरिया रूट के तरफ अट्रैक्ट होगा। अभी राइजोबियम बैक्टीरिया मिट्टी में बिखरा हुआ है, अलग-अलग जगह पे पाया जा रहा है ना, मिट्टी में अलग-अलग जगह पे। तो वो रूट जो है कुछ केमिकल को रिलीज करेगा, इस केमिकल के चलते जो राइजोबियम बैक्टीरिया है रूट के तरफ अट्रैक्ट होगा। बोले सर कौन सा केमिकल है? इस केमिकल के अंदर में पाए जा सकते हैं एमाइनो एसिड, या इस केमिकल में हो सकता है शुगर, शुगर, या इस केमिकल के फॉर्म में पाया जाता है फ्लेवोनॉइड्स। ठीक है, प्लांट यानी रूट पार्ट कुछ केमिकल रिलीज कर रहा है, इस केमिकल के थ्रू राइजोबियम रूट के तरफ अट्रैक्ट होगा, इसलिए राइजोबियम रूट के तरफ आएगा और यहाँ पास अपने आप को मल्टीप्लाई करेगा, अपना कॉलोनी बनाना स्टार्ट करेगा। Rule rhizobium will attract towards the root, they will divide and they will form the colony. तो बैक्टीरिया का केमिकल के थ्रू अट्रैक्ट होना, इसी को कहते हैं कीमोटैक्टिक, इसी को कहते हैं हम लोग कीमोटैक्टिक। What is the chemotactic? ध्यान से सुनो, जो राइजोबियम बैक्टीरिया है वो केमिकल के थ्रू अट्रैक्ट हो रहा है, केमिकल है उसके तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, इसी को कहते हैं कीमोटैक्टिक मूवमेंट। राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया केमिकल के तरफ अट्रैक्ट हुआ, वहाँ गया, देखो ना सिंपल समझो, वहाँ क्या है, शुगर है यानी खाने का चीज है, एमाइनो एसिड है खाने का चीज है। अब क्या होगा, उस फूड को खाने के चक्कर में अपने कॉपीज बनाएगा, अपने आप को मल्टीप्लाई करेगा। तो शुगर क्या है, फूड है, बैक्टीरिया गया उसे खाने की कोशिश कर रहा है, एमाइनो एसिड गया खाने की कोशिश कर रहा है, फूड मिल रहा है तो डिवाइड करना स्टार्ट कर दिया। Second figure, second figure NCERT का तुम देखोगे तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सेकेंड फिगर ये एपिडर्मिस वापस से बनाना पड़ेगा, this is the cortex, loosely arranged होता है कॉर्टेक्स, याद रखिएगा लूजली अरेंज्ड होता है। और ट्रांसपोर्ट में मैं पढ़ाऊँगा इसी लूज जो अरेंज, जो स्पेस है, खाली जगह है, पानी उसी से मूव करता है, इसी को आप कहते हैं एपोप्लास्ट। जब आपको मैं बताऊँगा नेक्स्ट क्लास में ट्रांसपोर्ट जब स्टार्ट करेंगे तो एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट दो तरीके मैं बताऊँगा। और ये है इंडोडर्मिस, और इंडोडर्मिस के अंदर है बच्चा pericycle, this is the pericycle.
आपके थोड़े इंफॉर्मेशन के लिए बता दूँ। पेरिसाइकल हमारे एनाटॉमी एनाटॉमी जो चैप्टर है, वो बोलता है बेटा जो पेरिसाइकल है वो लेटरल रूट बनाता है। जो पेरिसाइकल है बच्चा, वो लेटरल रूट का फॉर्मेशन करता है। लेटरल रूट क्या है, मैं थोड़ी देर में एक्सप्लेन करूँगा आपको। फ़िलहाल अपने टॉपिक पे हूँ। यहाँ देखिए क्या हुआ। ये रूट हेयर बैक्टीरिया ग्रीन वाला। रूट के तरफ़ अट्रैक्ट हुआ, वहाँ बेटा कॉलोनी बनाना स्टार्ट कर दिया, कॉलोनी बनाना स्टार्ट किया। बैक्टीरिया रूट एयर के तरफ़ ग्रो किया, मल्टीप्लाई किया, कॉलोनी बना रहे। अब ध्यान से सुनना। कुछ राइजोबियम बैक्टीरिया, कुछ राइजोबियम बैक्टीरिया जाकर के रूट हेयर से अटैच हो जाएँगे। कुछ राइजोबियम बैक्टीरिया रूट हेयर से जाके अटैच हो जाएगा। देखिए, अटैच करा के दिखा रहा हूँ। कुछ राइजोबियम बैक्टीरिया रूट से अटैच हो गया। बोले, सर, क्यों अटैच हुआ? ये समझिए। राइजोबियम बैक्टीरिया के पास में एक फैक्टर है, ये बेटा नाम याद रख लीजिए, नॉड फैक्टर। राइजोबियम बैक्टीरिया के पास में एक फैक्टर है जिसका नाम है नॉड फैक्टर। बोले, सर, कहाँ से आया नॉड फैक्टर? क्योंकि राइजोबियम के पास में एक जीन है जिसका नाम है NOD, nod gene. Nod gene है, इसलिए उसने बनाया नॉड फैक्टर। नॉड जीन है, उसने बनाया नॉड फैक्टर। अब नॉड फैक्टर के हेल्प से वो रूट हेयर को अटैच कर गया। लेकिन कहा जाता है, आपके एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन आप जो जैसे आप असाइनमेंट को फॉलो करोगे, स्टडी मटेरियल को जो फॉलो करोगे, उसमें मिलेगा ये वर्ड। जो रूट हेयर है उसमें बेटा एक केमिकल होता है लेक्टीन्स। लेक्टीन्स नाम का शुगर होता है रूट हेयर के पास। इस लेक्टीन्स यहाँ ये देखिए येलो वाला लेक्टीन्स है, और नॉड फैक्टर के हेल्प से बैक्टीरिया उसे जाके जुड़ गया। मेरे में से क्लियर है? नॉड फैक्टर किसके पास है? बैक्टीरिया। क्यों है? क्योंकि उसके पास नॉड नाम का जीन है। और रूट हेयर में क्या है? लेक्टीन्स नाम का शुगर, जिससे बेटा जुड़ जाएगा, हुक बनाएगा, पकड़ लेगा। थोड़े देर के बाद फिगर में देखिए चेंजेस आएगा, थोड़े देर के बाद में देखिए फिगर में चेंजेस आएगा। बोले सर क्या आ रहा है, देखो ध्यान से। थोड़े देर के बाद में फिगर में चेंजेस दिखेगा, देखो क्या हो रहा है। थोड़े देर के बाद में एनसीईआरटी फिगर में चेंजेस करेगा। जो रूट हेयर है वो देखिए बेटा कर्ल हो जाएगा, हुक के तरह मूव करेगा, हुक बना लेगा। इसी को एनसीईआरटी कहेगा कर्लिंग ऑफ़ रूट। एनसीईआरटी में यही बच्चा गिवन है, कर्लिंग ऑफ़ रूट। जब बैक्टीरिया उससे राइजोबियम अटैच हुआ, अटैच हुआ, तो बैक्टीरिया ने क्या किया, कुछ केमिकल्स रिलीज किए जिसके चलते जो रूट का सेल इनलार्ज हो गया, खिंच गया और हुक बना लिया। इसी को एनसीईआरटी कहता है कर्लिंग ऑफ रूट। बोले सर ये कर्ल करके कहाँ जाएगा? जहाँ पर बैक्टीरिया की कॉलोनीज है, जहाँ पर बैक्टीरिया की कॉलोनीज है वहाँ पास ये हुक ग्रो करेगा। तो एनसीईआरटी के दो फिगर एकदम क्लियर है, दोनों फिगर आपको 100% क्लियर होने चाहिए। कहानी बड़ा आसान है। रूट ने केमिकल रिलीज किया, इस केमिकल के चलते बैक्टीरिया उसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ और वहाँ जाके डिवाइड करना स्टार्ट किया, ठीक है। अब बैक्टीरिया जाकर के रूट हेयर को जकड़ लेगा, बाइंड करेगा, क्योंकि बैक्टीरिया में एक फैक्टर है नॉड फैक्टर, और प्लांट में रूट हेयर में एक शुगर है लेक्टिन्स, जिसे दोनों का एसोसिएशन होगा और राइजोबियम उसे अटैच हो जाएगा। अटैच करने के बाद में जो रूट हेयर इलोंगेट करेगा और कर्ल हो जाएगा, इसी एनसीईआरटी कहेगा curling of root. Curling of root. आप एनसीईआरटी के पेज नंबर 203 को देखिए, सेकंड फिगर पे ये बना है, फर्स्ट फिगर पे ये बना है। एकदम आराम से टेक टाइम, टाइम लीजिए, आराम से देखिए, ठीक है। अब थर्ड फिगर पे आते हैं, एक एक चीज को ध्यानपूर्वक समझते जाना है कहानी के तरह। थर्ड फिगर देखिए, थर्ड फिगर सबसे इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत ही ध्यान से आपको करना है। ये देखिए, ये आपका एपिडर्मिस, एपिडर्मिस, ठीक है। अंदर में क्या बना है? कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स कैसा है? लूजली अरेंज्ड है। मैंने बार बार बोला बेटा, कॉर्टेक्स लूजली अरेंज्ड होता है और कॉर्टेक्स का सबसे लास्ट लेयर होता है उसे इंडोडर्मिस कहते हैं। इंडोडर्मिस कोई नया चीज नहीं है, कॉर्टेक्स का लास्ट लेयर है। Inner most layer of cortex is called endodermis, जिसमें सुबेरिन नाम के केमिकल होते हैं। और इंडोडर्मिस के अंदर में पाया जाता है पेरिसाइकल, जिससे लेटरल रूट बनता है। ये मैं नहीं कहता, आपकी एनाटॉमी कहती है। लेटरल रूट क्या होता है आज बताऊँगा, ठीक है। अब देखिए, ध्यान से देखिए चीजों को और आराम आराम से क्लियर करते हैं, टेंशन मत लीजिए। यहाँ देखिए, जो रूट हेयर है, देखिए मैं बड़ा सा बना देता हूँ रूट हेयर की, तुम्हें कोई कंफ्यूजन ना हो। ये कर्लिंग ऑफ रूट दिख रहा है, बोले हाँ सर दिख रहा है, कर्ल हो चुका है। ये जो येलो कलर का मैंने बनाया बेटा, ये सेल वॉल है। ये क्या है? सेल वॉल है।
रूट हेयर का सेल वॉल है। और जो मैं व्हाइट कलर से बना रहा हूँ, ये बच्चा सेल वॉल के बाद सेल मेम्ब्रेन है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, व्हाइट वाला प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। बोले ठीक। राइजोबियम बैक्टीरिया जा करके रूट हेयर के सेल वॉल से जुड़ चुका है नॉड फैक्टर के हेल्प से, ठीक है। राइजोबियम बैक्टीरिया जाकर के सेल वॉल से जुड़ चुका है with the help of Nod factor. और थोड़े देर बाद, थोड़े देर के बाद में कहा जाता है कि वो सेल वॉल को डाइजेस्ट कर देगा, वो सेल वॉल को डाइजेस्ट कर देगा, तोड़ देगा। देखिए ध्यान से, सेल वॉल टूट रहा है, ध्यान से देखिए। राइजोबियम ने क्या किया, रूट हेयर के सेल वॉल को डाइजेस्ट कर दिया, तोड़ दिया। रूट हेयर का जो सेल वॉल है टूट चुका है। और जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ध्यान से सुनिएगा, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो अंदर के तरफ इनवेजिनेट होगा। ध्यान से मैं फिगर को एकदम क्लियर बना रहा हूँ कि कहानी की तरह दिमाग में फिट हो जाए। जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है अंदर के तरफ देखिए इनवेजिनेट हो रहा है, धस रहा है। जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ बेटा धस रहा है, इनवेजिनेट हो रहा है, इनवेजिनेट हो रहा है, पैसेज बना रहा है, पैसेज बना रहा है टनल की तरह। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ धस गया और देखिए वो एपिडर्मिस को क्रॉस करके कॉर्टेक्स में आ गया। कहां गया? कॉर्टेक्स में। और कॉर्टेक्स में बोला जाता है बेटा वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है, वो बेटा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है, इसे एनसीईआरटी कहती है इन्फेक्शन थ्रेड। अंदर खींचा चला आ रहा है और वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनाया जो आपको कॉर्टेक्स में, इंडोडर्मिस में, पेरिसाइकल में फैलते हुए दिखेगा। इसी को कहते हैं इन्फेक्शन थ्रेड। एनसीईआरटी में वर्ड है बेटा इन्फेक्शन थ्रेड का फिगर बना हुआ है। बोले सर इन्फेक्शन थ्रेड से फायदा क्या हुआ? देखते ये टनल बनाया, पैसेज बनाने से फायदा क्या हुआ? एनसीईआरटी का फिगर देखिए। इस टनल से अब लार्ज अमाउंट में बैक्टीरिया अंदर के तरफ इंटर करेगा। देखो एनसीईआरटी में क्या लिखा है, बैक्टीरिया बेटा अंदर में जाते हुए दिखाई दे रहा है। जो राइजोबियम बैक्टीरिया है इस टनल से, इस पैसेज से अंदर जा रहा है और वो इन्फेक्शन थ्रेड के थ्रू, इन्फेक्शन थ्रेड के थ्रू कॉर्टेक्स में, इंडोडर्मिस में पहुँच चुका है। तो large number of bacteria enter कर रहा है कहां? अंदर कॉर्टेक्स में, इंडोडर्मिस में, पेरिसाइकल में। टनल बना दिया, आप टनल से जाइए। बोले ठीक है, यहाँ तक एकदम क्लियर है। अब ये राइजोबियम बैक्टीरिया लार्ज अमाउंट में डिवाइड करते जा रहा है और कहाँ इंटर कर रहा है? इन्फेक्शन थ्रेड में। इन्फेक्शन थ्रेड होते होते कहाँ पहुँच गया? वहाँ से रिलीज होगा, इन्फेक्शन थ्रेड से बैठा इन्फेक्शन थ्रेड के होते हुए, उसके हेल्प से, इन्फेक्शन थ्रेड तो एक पैसेज है, एक टनल है, उससे होते हुए वो पहुँच गया कॉर्टेक्स में, वो पहुँच गया इंडोडर्मिस में, वो पहुँच गया पेरिसाइकल में, एंड वहाँ जाकर के रिलीज हो गया। यानी कि कॉर्टेक्स के सेल में, इंडोडर्मिस के सेल में और पेरिसाइकल के सेल में रिलीज हो चुका है कौन? राइजोबियम। वहाँ जाके बैठ गया कॉर्टेक्स के सेल में, पेरिसाइकल के, इंडोडर्मिस के अंदर में वो रिलीज हो गया। बोले सर अब क्या होगा? अब क्या करेगा जो बैक्टीरिया है, ध्यान से सुनना कहानी आगे की, जो बैक्टीरिया है राइजोबियम बैक्टीरिया कहां गया? कॉर्टेक्स में, इंडोडर्मिस में। वहाँ जाकर के बैक्टीरिया एक हार्मोन बनाएगा। बैक्टीरिया जो है राइजोबियम बैक्टीरिया कॉर्टेक्स में आ गया, इंडोडर्मिस में आ गया, पेरिसाइकल में आ गया, वहाँ जाकर के एक हार्मोन बनाएगा साइटोकाइनिन, सीके शॉर्ट फॉर्म में लिख दूँ। और वहाँ पास उस कॉर्टेक्स में, इंडोडर्मिस में प्लांट एक हार्मोन बनाएगा जिसका नाम है ऑक्सीन। प्लांट कौन सा हार्मोन बनाएगा? ऑक्सीन। बैक्टीरिया कौन सा हार्मोन बनाएगा? साइटोकाइनिन। इन दो हार्मोन के हेल्प से, इन दो हार्मोन के हेल्प से जो नोड, जो कॉर्टेक्स के सेल हैं, इंडोडर्मिस के सेल हैं, पेरिसाइकल के सेल हैं, लार्ज स्केल में, लार्ज अमाउंट में डिवाइड करना स्टार्ट कर देंगे। एकदम स्टेप वाइज चल रहा है। बैक्टीरिया कॉर्टेक्स में एंटर किया, हार्मोन बना रहा है साइटोकाइनिन, प्लांट अब ऑक्सीन बनाया। इन दोनों के हेल्प से अब लार्ज स्केल में सेल का डिवीजन स्टार्ट हो गया। कॉर्टेक्स, पेरिसाइकल, इंडोडर्मिस के सेल लार्ज स्केल में डिवाइड करना स्टार्ट कर दिए। इसी डिवीजन से एक स्ट्रक्चर बनेगा जो एनसीईआरटी में बनाया है, नोड्यूल। एनसीईआरटी में फिगर में फोर्थ फिगर है बच्चा, नोड्यूल का फिगर बनाया है। तो हम लोग लास्ट फिगर में नोड्यूल को भी सीख लेते हैं, हम लोग लास्ट फिगर में नोड्यूल का फिगर भी सीख लेते हैं। ये क्या है? इंडोडर्मिस, ध्यान से देखो, इंडोडर्मिस। ये क्या था येलो वाला? ये था आपका रूट हेयर, ठीक है, रूट हेयर। रूट हेयर का सेल वॉल तो आपने काट दिया, ठीक है। अब देखिए जो इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, व्हाइट वाला क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ धस गया, पैसेज बना रहा है। ये पैसेज अंदर के तरफ, कॉर्टेक्स में जाकर के, इंडोडर्मिस में जाकर के, पेरिसाइकल में जाकर के थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है। क्या नाम? Infection thread. इस इंफेक्शन थ्रेड से होते हुए कौन इंटर कर गया है लार्ज स्केल में? Bacteria, bacteria, bacteria. NCERT में देखिए बैक्टीरिया इंटर कर रहा है और अब बैक्टीरिया इस इंफेक्शन थ्रेड से बाहर निकलेगा और कहां इंटर कर जाएगा? कॉर्टेक्स के सेल में। कॉर्टेक्स के सेल में, this is the cortex. Cortex के सेल में कौन आ गया? राइजोबियम। राइजोबियम। लास्ट लेयर कौन है कॉर्टेक्स का? तो बोलेंगे सर वो इंडोडर्मिस, उनके अंदर भी कौन आ चुका है? राइजोबियम। और लास्ट में कौन है? पेरिसाइकल। वहां तक इंफेक्शन थ्रेड फैल चुका है, वहां तक इंफेक्शन थ्रेड फैल चुका है, धीरे धीरे फैलता रहता है, फिंगर लाइक। अब वहां क्या हो रहा है? वहां क्या हो रहा है? वहां के सेल अब डिवाइड करेंगे और डिवाइड करने के बाद में, डिवाइड करने के बाद में ये आपका एपिडर्मिस था, डिवाइड करने के बाद में यहां पास खूब सारा डिवीजन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है। मास ऑफ सेल जो बन गया, यही तो नोड्यूल है, यही तो बेटा नोड्यूल्स है। कॉर्टेक्स, इंडोडर्मिस और पेरिसाइकल के सेल लार्ज स्केल में डिवाइड किए and they will form the nodule, they will form the nodule. तो मेरे में से नोड्यूल बनने की कहानी सभी बच्चे को क्लियर कट समझ में आ गया होगा। सर नोड्यूल क्यों बना? एक्स्ट्रा ट्यूमर लाइक ग्रोथ क्यों बन रहा है? ट्यूमर की तरह है, देख लीजिए, ट्यूमर के तरह है, लार्ज स्केल में डिवाइड किया है, मास ऑफ सेल बना, नोड्यूल कहलाया। क्यों बना? क्योंकि इसके अंदर में अब बैक्टीरिया नाइट्रोजन फिक्सेशन परफॉर्म करने वाला है। लेकिन अब एनसीईआरटी को रीड कीजिएगा तो एक वर्ड मिलेगा, ये जो नोड्यूल है वो they are well connected to the vascular tissue. NCERT का वर्ड है बेटा, the nodules are well connected to the vascular tissue. बोले ये क्या चक्कर? नोड्यूल क्यों बना है? क्योंकि यहां नाइट्रोजन फिक्सेशन होगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन होगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन करके अमोनिया बनेगा। लेकिन अमोनिया तो टॉक्सिक होता है, अमोनिया तो टॉक्सिक होता है, इसलिए फटाफट इस अमोनिया को कन्वर्ट करेंगे एमाइनो एसिड में। अमोनिया टॉक्सिक होता है, एनसीईआरटी में लिखा है। फेट ऑफ अमोनिया एक टॉपिक भी मैं पढ़ाऊंगा। नाइट्रोजन फिक्सेशन से अमोनिया तो बन गया, लेकिन वो तो टॉक्सिक है, एमाइनो एसिड बनाओ। नोड्यूल में लार्ज स्केल में क्या बनेगा? एमाइनो एसिड। फिर इस एमाइनो एसिड को जाइलम में लोड कर दीजिए बेटा, ध्यान से सुनिए, कहां लोड कर दीजिए? जाइलम में, जिससे वो अपर पार्ट में स्टेम में जा सके, वो बेटा लीफ में जा सके। तो ध्यान से एकदम, यहां पे एक प्रॉब्लम क्या है, Nitrogen Fixation से अमोनिया बना, अमोनिया से बनेंगे एमाइनो एसिड। एमाइनो एसिड तो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, एमाइनो एसिड ऑर्गेनिक है, और ऑर्गेनिक कंपाउंड बेटा जाइलम से जा रहा है। ये बेटा अजूबा चीज है, ये बेटा अजूबा चीज है, क्योंकि तुम्हें बचपन से सिखाया गया है जाइलम से इनऑर्गेनिक सब्सटेंस जाता है, जाइलम से इनऑर्गेनिक सब्सटेंस जाता है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ जाइलम से ऑर्गेनिक भी जाता है। एनसीईआरटी ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में ये कहता है, ध्यान से सुनना, अभी मैं रीड करूँगा कि most of the nitrogen plant के अंदर में जो मैक्सिमम नाइट्रोजन है वो ऑर्गेनिक फॉर्म में होते हैं और वो जाइलम से ट्रेवल करते हैं। तो अपने दिमाग से कचड़ा निकाल दो कि जाइलम से इनऑर्गेनिक जाएगा, नहीं, जाइलम से बेटा ऑर्गेनिक जा रहा है, नाइट्रोजन ऑर्गेनिक फॉर्म में ही जाता है। यहाँ पर बेटा कोई अमोनियम आया नाइट्रेट के फॉर्म में नहीं जा रहा है, या एमाइनो एसिड के फॉर्म में जाएगा, एमाइड के फॉर्म में जाएगा। मैं नहीं कह रहा, एनसीईआरटी में बेटा टू टाइम्स ये लिखा है, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में और बेटा Mineral Nutrition में। हम लोग यही सब चीजें छोड़ देते, यही सब चीजें छोड़ देते। तो कॉन्सेप्ट वाइज चलो, चलो यहाँ तक बताओ, नोड्यूल के फॉर्मेशन किसे किसे क्लियर हो गया? थोड़ा एक बार हैंड रेज कर दो, मैं लगातार बोले जा रहा है। अरे मुरनाना अभी लेग हीमोग्लोबिन बहुत दूर है, इतना टेंशन काहे के लिए ले रहे हो? ठीक है, अभी बेटा लेग हीमोग्लोबिन बहुत दूर है, इतना टेंशन लेगो तब तो हो गया। लेग हीमोग्लोबिन तो अभी बहुत दूर की बात है। यूरियाइड्स अभी कहाँ तुम लोग आ गए यूरियाइड्स वगैरह में? हाँ, कॉर्टेक्स, पेरिसाइकल और इंडोडर्मिस के सेल डिवाइड करेंगे और उससे नोड्यूल बनेगा। नोड्यूल कौन बनाएगा? कॉर्टेक्स, इंडोडर्मिस और पेरिसाइकल के सेल लार्ज स्केल में डिवाइड करेंगे और नोड्यूल बनेगा। एनसीईआरटी निकालो और वहाँ ढूंढ करके मुझे बताओ तो पेज नंबर 203 पे फिगर के नीचे में ये मेंशन किया गया है क्या? Nodules are well connected to the vascular tissue. Vascular tissue mainly the xylem. चलो बेटा फटाफट बताओ तो एनसीईआरटी में पेज नंबर 202 को देखिए, आ, 202 है या 203 है, एक बार कंफर्म कर लेता हूँ। आ, 203 पेज नंबर एनसीईआरटी के 203 पे ये मेंशन किया गया है। अच्छा 202 पे है या 3 पे है, जहाँ पे भी the nodules are well connected to the, ठीक है, वैस्कुलर टिश्यू। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, करेक्ट। अब समझो, यानी बेटा मोटा मोटी ये हो गया तुम्हारा एपिडर्मिस और यहाँ बेटा तुम्हारे नोड्यूल्स बन गए, ये नोड्यूल्स बन गए। नोड्यूल्स कुछ नहीं हो, ट्यूमर है, मास ऑफ सेल है, ये बेटा तुम्हारे नोड्यूल्स है। अब ध्यान से सुनो, नोड्यूल्स हैं। अब प्रॉब्लम है कि नोड्यूल के अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन कैसे होगा, इसकी कहानी हम लोग पढ़ते हैं जो एनसीईआरटी में गिवन नहीं है। यहाँ तक आपकी कहानी एनसीईआरटी में गिवन है, आगे की कहानी कहीं नहीं गिवन है बेटा, कहीं नहीं गिवन है। यहाँ तक की कहानी एनसीईआरटी में गिवन था, पता है, सबको पता है, आगे की कहानी नहीं मालूम आगे क्या होगा। तो हमने समझने के लिए बहुत सिंपल, हमने नोड्यूल के एक सेल को काट करके निकाल लिया। नोड्यूल के सेल में कौन बैठा है? बैक्टीरिया। तो मैंने नोड्यूल के एक सेल को काट करके निकाल लिया, तब मुझे आगे में नाइट्रोजन फिक्सेशन की कहानी क्लियर होगी। तो मैंने नोड्यूल का एक सेल को बेटा काट करके बड़ा करके देख रहा हूं, ये नोड्यूल का सेल है, एनसीईआरटी में ये फिगर नहीं मिलेगा इसलिए समझ में नहीं आता, ध्यान से सुनना। हमने नोड्यूल के एक सेल को बड़ा करके देख लेते हैं तो हमें नाइट्रोजन फिक्सेशन लाइफ टाइम के लिए समझ में आ जाएगा। बोले ठीक है, ये नोड्यूल का बेटा एक सेल है, इस नोड्यूल के जो सेल में राइजोबियम बैक्टीरिया आ चुका है, कौन आ गया? राइजोबियम। राइजोबियम जब आएगा इस नोड्यूल के साइटोप्लाज्म में तो वो अपने, ध्यान से सुनना, राइजोबियम बैक्टीरिया नोड्यूल के अंदर आ गया, वो बेटा अपने सेल वॉल को तोड़ देगा। क्या मैंने बोला? राइजोबियम बैक्टीरिया जब आएगा अपने सेल वॉल को तोड़ देगा, और सेल वॉल टूट गया तो वो अपने शेप को चेंज कर सकता है। जैसे बेटा वो बना दिया, देखिए वाई शेप्ड का बन गया, वो बेटा अमीबा लाइक इस तरह का बन गया, अपने मन मर्जी के अकॉर्डिंग, अपना मन है, अपने शेप को चेंज कर सकता है, सेल वॉल नहीं है। अब बैक्टीरिया में सेल वॉल नहीं है तो देख लीजिए यहाँ पर अपने मर्जी के अकॉर्डिंग एक shape, Y shape, amoeba like structure बना रहा है, और धीरे धीरे राइजोबियम जो है वो अपने शेप को चेंज कर रहा है। This enlarge and different shape of bacteria is known as bacteroid. NCERT में एक वर्ड मिलेगा, एनसीईआरटी में एक वर्ड मिलेगा, जो बैक्टीरिया है वो अपने शेप को चेंज कर रहा है। क्यों चेंज कर रहा है? सेल वॉल नहीं। इसी नेचर को कहते हैं बेटा प्लूरोमॉर्फिक, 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 जो अपने शेप को चेंज कर सके। क्यों चेंज कर रहा है? सेल वॉल नहीं, अपने आप को इनलार्ज किया, सेल वॉल नहीं है, शेप को चेंज कर रहा है। And this bacteria is not known as bacteroid. अब बैक्टीरिया से नहीं कहेंगे, इसे क्या कहेंगे? बैक्टेरॉइड। इसलिए बहुत सारे बच्चे को लगता है सर बैक्टीरिया लगता है गलती से लिख दिया बैक्टेरॉइड, नहीं, नोड्यूल में जाने के बाद वो बैक्टीरिया ने अपने शेप को चेंज कर लिया। सेल वॉल नहीं है, फ्लेक्सिबल हो गया, चेंज अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग, उसे कहते हैं pleomorphic. This enlarge different shape of bacteria is known as bacteroid. इसे अब हम क्या कहेंगे? बैक्टेरॉइड नाम देंगे। और बैक्टेरॉइड देखो बेटा अपना कॉलोनी बना रहा है। बैक्टेरॉइड क्या कर रहा है? अपना कॉलोनी बना रहा है, एक्स शेप्ड का, वाई शेप्ड का, वो बेटा अपने कॉलोनीज का फॉर्मेशन कर रहा है। और ये जो बैक्टेरॉइड का कॉलोनी है वो एक मेम्ब्रेन से कवर्ड हो जाएगा। जो बैक्टेरॉइड का कॉलोनी है वो एक मेम्ब्रेन से कवर्ड हो जाएगा। ध्यान से सुनना, एनसीईआरटी में फिगर नहीं है ये। जो बैक्टेरॉइड है उसने कॉलोनी बनाया और ये कॉलोनी एक मेम्ब्रेन से कवर्ड हो गया, इसे कहते हैं पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन। पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन, ध्यान से सुनना, पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन जिसके थ्रू बैक्टीरिया की कॉलोनी अपने आप को कवर कर लेगी, ये रेड वाला पार्ट। सर ये पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन कौन बनाता है? ये बेटा मेम्ब्रेन बनाएगा प्लांट। कौन बनाएगा? होस्ट, यानी लेग्यूम प्लांट बनाएगा। इसलिए प्लांट के अंदर में एक जीन होते हैं जिसका नाम होता है nod gene, N O D, nod gene. तो कंफ्यूज मत करना, बैक्टीरिया में भी नॉड जीन था और बेटा प्लांट में भी नॉड जीन है, दोनों जगह नॉड जीन कॉमन है। बैक्टीरिया में भी नॉड जीन, प्लांट में भी नॉड जीन। बैक्टीरिया में नॉड जीन नॉड फैक्टर बनाता था जिससे वो रूट हेयर से जुड़ सके। प्लांट के अंदर में जो नॉड जीन है उससे पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन किया जाएगा। पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन किसके हेल्प से किया जाएगा? नॉड जीन के हेल्प से। हाँ, तो नॉड जीन दोनों जगह है, बैक्टीरिया में भी है और बेटा प्लांट में भी है, ये चीज ध्यान दीजिएगा। फिर भी तुम्हें कोई कंफ्यूजन ना हो, मैं लास्ट फिगर को बहुत अच्छे से कंक्लूड कर देता हूं, पूरे फिगर को कंक्लूड कर देता हूं। हमने ये नोड्यूल का एक सेल वापस से बना देता हूं, ये नोड्यूल का एक सेल है, ठीक है, नोड्यूल का एक सेल। इस सेल के साइटोप्लाज्म में बैक्टीरिया इंटर करेगा, सेल वॉल को तोड़ेगा और वो डिफरेंट शेप वाला बैक्टीरिया चेंज हो जाएगा, वो डिफरेंट शेप में कन्वर्ट हो जाएगा ना, and they will form the colony, they will form the colony, but a colony के फॉर्म में आ जाएगा। This special bacteria is now known as bacteroid.
This special bacteria is now known as bacteroid. Clear? बोले हाँ। And this colony is well covered by the peribacterial membrane. लिख देता हूं किससे कवर्ड हुआ है? पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन से। पेरीबैक्टीरियल मेम्ब्रेन से जो प्लांट ने बनाया है। प्लांट के अंदर में एक जीन है, इस जीन का नाम है nod gene, N O D, nod gene. Nod gene plant में भी होता है और बैक्टीरिया में भी होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। लेकिन ऐसे ऐसे ढेर सारी कॉलोनीज के साइटोप्लाज्म में होते हैं, ढेर सारी कॉलोनी बेटा साइटोप्लाज्म में होती है, कोई एक कॉलोनी नहीं है, ढेर सारी कॉलोनी है बैक्टीरॉइड की। बैक्टीरॉइड की ढेर सारी कॉलोनी यहाँ पाई जाएगी, बैक्टीरॉइड की ढेर सारी कॉलोनी यहाँ पाई जाएगी, ढेर सारी कॉलोनी पाई जा रही है, डिफरेंट शेप। बोले ठीक है सर। अब इतना ड्रामा हो गया, अब मुद्दे पे आओ, सीधा सीधी बात। प्लांट बोल रहा है देखो भैया तुम्हें जो रिक्वायरमेंट था मैंने दे दिया, रहने के लिए जगह चाहिए था लो, फूड चाहिए फूड भी दूँगा, अब मेरा काम करो Nitrogen Fixation. ए बैक्टीरॉइड, अब तुम बेटा जितना ड्रामा करना था कर लिया, अब बेटा मेरा Nitrogen Fixation तुम करो, N2 पकड़ो, ठीक है, और उसे अमोनिया में कन्वर्ट कर दो। बैक्टीरिया बोलेगा ठीक है, तुमने इतने मेरे लिए किया है, रहने के लिए जगह दे रहे हो, खाना भी दे रहे हो, अब एक ही तुम्हारा, एक ही तुम्हारा मोटो है कि बेटा Nitrogen Fixation कर दो, N2 को पकड़ो अमोनिया में कन्वर्ट कर दो। बोले ठीक है करते हैं। तो इस बैक्टीरॉइड के अंदर में एंजाइम है जिसका नाम है नाइट्रोजिनेस, जिससे वो Nitrogen Fixation करेगा। इस बैक्टीरॉइड के अंदर में एक एंजाइम है नाइट्रोजिनेस, बना दे रहा हूँ व्हाइट कलर का, देख लीजिए व्हाइट कलर का नाइट्रोजिनेस है, जिसके हेल्प से वो Nitrogen Fixation करेगा। लेकिन बैक्टीरिया को बेटा अपने तरफ से एक और डिमांड है, लास्ट डिमांड, जो बैक्टीरॉइड है ना, जो डिफरेंट शेप वाला राइजोबियम बैक्टीरिया को बैक्टीरॉइड कह दिया, उसे बेटा एक ही डिमांड है, एक ही डिमांड है। बोले क्या डिमांड है भाई? कि नाइट्रोजिनेज बेटा तभी काम करेगा जब सराउंडिंग एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन एब्सेंट होगा। तो बोलता है मेरा जो एंजाइम है बेटा बड़ा ठसक वाला है, highly sensitive, NCERT word use कर बेटा, हाईली सेंसिटिव है। अगर एनवायरनमेंट में आसपास सराउंडिंग में ऑक्सीजन होगा तो ये नाइट्रोजिनेज फंक्शन नहीं करेगा, हाईली सेंसिटिव टुवर्ड्स ऑक्सीजन।
यहाँ ऑक्सीजन है, सेल है तो ऑक्सीजन तो होगा ना, साइटोप्लाज्म में ऑक्सीजन होगा। जब तक ये ऑक्सीजन मौजूद होगा बैक्टीरिया नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करेगा। Reason, in presence of oxygen, अगर सराउंडिंग में ऑक्सीजन है, नाइट्रोजिनेस फंक्शन नहीं करता है। Highly sensitive towards oxygen, oxygen है काम नहीं करेगा। तो नाइट्रोजिनेस को बेटा एक ही प्रॉब्लम है, ये बेटा सेंसिटिव है टुवर्ड्स ऑक्सीजन। सेंसिटिव मतलब उसके प्रेजेंस में काम नहीं करेगा, डर लगता है। तो बैक्टीरिया बोला ऐसा कीजिए, आसपास से ऑक्सीजन हटा लीजिए, सिंपल सी कहानी, ऑक्सीजन रहेगा मैं काम नहीं करूँगा। बोले यार बड़ा गजब का आदमी हो भाई। बोले मैं क्या करूँ, एंजाइम नहीं काम करता है, ऐसा कीजिए ऑक्सीजन को हटा लीजिए। तो प्लांट बोलेगा ऑक्सीजन कैसे हटेगा, प्लांट बोलेगा ऑक्सीजन कैसे हटा सकते भाई, साइटोप्लाज्म से ऑक्सीजन कैसे हटा ले। तो बात बनेगी बेटा कि प्लांट और बैक्टीरिया मिलकर के एक समझौता करेंगे, प्लांट और बैक्टीरिया मिलकर के एक समझौता कर रहे हैं, सिम्बायोटिक रिलेशन है ना, तो दोनों मिल करके बेटा एक समझौता कर रहे हैं। बोले क्या समझौता है भाई, हम और तुम मिल करके एक पिगमेंट बनाते हैं, इस पिगमेंट का नाम है लेग हीमोग्लोबिन। बेटा दोनों के एसोसिएशन से बन रहा है, ध्यान देना, दोनों के एसोसिएशन से बन रहा है, ध्यान देना। लेग हीमोग्लोबिन का हीम पार्ट यानी आयरन वाला पार्ट, हीम वाला पार्ट, आयरन वाला पार्ट प्लांट बनाएगा, और जो ग्लोबिन पार्ट है, प्रोटीन वाला पार्ट है, प्रोटीन वाला पार्ट है वो बेटा आ, मैंने उल्टा बोल दिया, जो हीम वाला पार्ट है वो बैक्टीरिया बनाएगा और जो ग्लोबिन वाला पार्ट है वो बेटा प्लांट बनाएगा। रिपीट कर दे रहा हूं, ठीक है। जो आयरन वाला पार्ट है, हीम वाला पार्ट है, वो बेटा बनाएगा बैक्टीरिया, और जो ग्लोबिन प्रोटीन वाला पार्ट है, P for protein, P for plant, याद रहेगा हमेशा लाइफ टाइम के लिए, वो प्लांट बनाएगा। दोनों के एसोसिएशन से बनेंगे। बोले सर ये लेग हीमोग्लोबिन होता क्या? जैसे तुम्हारे ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है, लेग्यूम के रूट में, लेग्यूमिनस प्लांट के रूट में हीमोग्लोबिन बना, इसलिए नाम पड़ा लेग हीमोग्लोबिन। लेग का और कोई मतलब नहीं। जैसे तुम्हारे अंदर हीमोग्लोबिन है, लेग्यूम प्लांट के रूट में, नोड्यूल में हीमोग्लोबिन बना, इसलिए नाम पड़ा लेग हीमोग्लोबिन। बोले ठीक है, अच्छी बात है। अब देखिए ध्यान से, अब हमने बनाना स्टार्ट किया ये रेड कलर का बच्चा लेग हीमोग्लोबिन।
रेड क्यों है? क्योंकि आपको मालूम है जो हीमोग्लोबिन होता है वो रेड कलर का ही होता है। अब पूरे साइटोप्लाज्म में ढेर सारे बनने लगे लेग हीमोग्लोबिन। काम क्या है? पूरे साइटोप्लाज्म में लेग हीमोग्लोबिन बनना स्टार्ट हो गया। लेग हीमोग्लोबिन का काम है ऑक्सीजन को पकड़ो बाहर फेंको, ऑक्सीजन को पकड़ो बाहर फेंको, ऑक्सीजन पकड़ो बाहर फेंको। सिंपल कहानी है। ऑक्सीजन को रिमूव कीजिए, ऑक्सीजन कैरियर है। एनसीईआरटी कहता है ऑक्सीजन स्कैवेंजर। एनसीईआरटी इसके लिए वर्ड यूज करता है। लेग हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कैरियर है। मैं तो कहता बेटा ऑक्सीजन की सफाई करने वाला है, सफाई करने वाले को कहते हैं बेटा स्कैवेंजर। पूरी तरह से सफाई कर देना, ऑक्सीजन स्कैवेंजर। पूरी तरह से ऑक्सीजन खत्म हो गया। अगर पूरी तरह से ऑक्सीजन अब खत्म हो गया तो नोड्यूल का सेल बेटा अब हो गया एनेरोबिक। पहले एरोबिक था, अब हो गया बेटा एनेरोबिक। अब यहाँ ऑक्सीजन नहीं है। एनेरोबिक कहने का मतलब यहाँ ऑक्सीजन की कमी हो गई, माइनस ओ टू हो गया, एनएरोबिक कंडीशन में आ गए, एनएरोबिक कंडीशन में आ गए, हटा दिया ऑक्सीजन। अब जो भी प्रॉब्लम था बैक्टीरिया का वो सॉल्व हो गया। बैक्टीरिया को बोला गया बेटा तुम्हारा एक ही रिक्वायरमेंट था, ड्रामा एक था कि ऑक्सीजन नहीं होना चाहिए, हटा दिया ऑक्सीजन, अब कर नाइट्रोजन फिक्सेशन। बैक्टीरिया बोलेगा ठीक है अब कोई टेंशन नहीं, हम करेंगे, हम बेटा करेंगे नाइट्रोजन फिक्सेशन, टेंशन नहीं है। तो अब बैक्टीरिया बेटा अपना डेवलप किया क्या, एंजाइम जिसका नाम है बच्चा नाइट्रोजिनेज। नाइट्रोजिनेज, ध्यान से सुनिएगा बच्चा, नाइट्रोजिनेज। सर ये नाइट्रोजिनेज कहाँ से बनेगा सर, बैक्टीरिया में कौन बनाएगा? तो बैक्टीरिया में बेटा एक जीन है जिसका नाम है निफ जीन, एन आई एफ, जिसे नाइट्रोजिनेज बनाएगा। नॉड जीन था बच्चा जिससे वो नॉड फैक्टर बनाता था, जिससे वो प्लांट से जुड़ता था। और एक और जीन होगा बेटा फिक्स जीन, तो ये नीट में क्वेश्चन आ चुका है। बैक्टीरिया अपने अंदर में तीन कौन-कौन से जीन रखता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने के लिए? आपका आंसर होगा nod, nif and fix. Nod, nif and fix. Fix में अभी मत जाइए, नॉड पता है ना, नॉड फैक्टर बनाएगा रूट से जुड़ने के लिए, निफ नाइट्रोजिनेस की एक्टिविटी के लिए, फिक्स फिक्सेशन कुछ लग रहा है ना।
लेकिन बेटा अगर क्वेश्चन आ गया प्लांट में कौन सा जीन होगा, तो आप आंसर केवल दीजिएगा कि प्लांट में बेटा केवल और केवल नॉड जीन होगा। तो कंफ्यूज नहीं करना है, अपने मन से नहीं फिक्स भी कर दिया, याद आ गया तो। प्लांट में केवल नॉड जीन है, जबकि बैक्टीरिया में नॉड भी है, निफ भी है, फिक्स भी है। बोले ठीक है। नाइट्रोजिनेस कैसा होता है सर देखने में? एंजाइम है। नाइट्रोजिनेस की कहानी थोड़ा सा बता देता हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट है ना। नाइट्रोजिनेस की अगर बनावट देखोगे तो यहां देखो, नाइट्रोजिनेस बेटा दो पार्ट से बना है, एक बड़ा पार्ट एल लार्जर, एक छोटा पार्ट स्मॉलर। नाइट्रोजिनेस दो पार्ट से बना है, एक बड़ा पार्ट लार्जर, एक छोटा part smaller. They have the two parts. जो लार्जर पार्ट है बच्चा वो बना है मोलिब्डेनम और आयरन से। अगर क्वेश्चन पूछा जाए मेनली आंसर कीजिएगा बेटा मोलिब्डेनम, क्योंकि एनसीईआरटी आपकी केवल बेटा मोलिब्डेनम पे ज्यादा जोर देती है। अगर क्वेश्चन में आ गया लार्जर पार्ट किससे बना है, दोनों से बेटा, मोलिब्डेनम और आयरन दोनों से। लेकिन एनसीईआरटी देखिएगा आयरन का नाम नहीं लेता, मोलिब्डेनम पे ज्यादा जोर देता है। स्मॉलर पार्ट बेटा केवल बना है आयरन से, केवल बेटा किससे बना है, आयरन से। जो लार्जर पार्ट है वो टेट्रामर के फॉर्म में, यानी एमओएफई के बेटा चार चार यूनिट है टेट्रामर, और जो स्मॉलर पार्ट है वो बच्चा है डाइमर के फॉर्म में, डाइमर के फॉर्म में। ठीक है, नहीं दिया एनसीईआरटी में, लेकिन थोड़ा पढ़ लीजिए। जो लार्जर पार्ट है उससे एंजाइम है ना, तो लार्जर पार्ट है, ठीक है, उससे बेटा जुटेगा सबस्ट्रेट यानी N2। Larger part से सबस्ट्रेट जुड़ जाएगा N2, और जो छोटा पार्ट है उससे बेटा जुटेगा एटीपी। याद रखिएगा nitrogen fixation is highly active process, they required ATP, they required ATP, वो बेटा एक्टिव प्रोसेस है, याद रखिएगा। Nitrogen fixation highly active process है, फ्री में नहीं होता। एटीपी चाहिए, एटीपी कहां से जुटेगा, नाइट्रोजिनेस के छोटे पार्ट से। ठीक है, सबस्ट्रेट कहां से जुटेगा, लार्जर पार्ट से। एनसीईआरटी बेटा तीन तीन जगह लिखती है मोलिब्डेनम के बारे में। अगर आपके पास एनसीईआरटी है, थोड़ा सा टिक आउट कर लीजिए। अगर आपके पास एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी निकालिए और तीन जगह पे गिवन है। सबसे पहले पेज नंबर 196 को देखिए और वहां देखो बेटा, ढूंढ करके बताइए। पेज नंबर 196 दिया है, दिया है बच्चा वहां पर क्या दे रखा है, मोलिब्डेनम के बारे में जरूर दे रखा होगा। Molybdenum of nitrogenase during nitrogen fixation.
Nitrogen fixation के लिए एंजाइम नाइट्रोजिनेस, और नाइट्रोजिनेस को बनाने के लिए मोलिब्डेनम इस। एनसीईआरटी ने आयरन का नाम नहीं लिया, अगर बोला एमओएफई दोनों होता है, मेनली बेटा पूछा जाए तो मोलिब्डेनम बोल देना। सेकेंड, पेज नंबर 198 को देखो, पेज नंबर 198 को देखो, वहाँ लिखता है it is a component of several enzyme including nitrogenase. Molybdenum का दूसरा काम है कई सारे एंजाइम को बनाने में। देखो लिखा है it is a component, component है बेटा, उसका पार्ट है of several enzyme including nitrogenase. और पिछले क्लास में बताया था नाइट्रेट रिडक्टेज का भी पार्ट है, दोनों का पार्ट है। ये दो जगह हो गए। तीसरा, तीसरा अगर आपने देखा है बच्चा पेज नंबर 202, पेज नंबर 202 वहाँ दिया है बेटा nitrogenase is made up of MO and Fe. Option में अगर बेटा दोनों हो एमओ करके आइएगा, दोनों है तो अच्छी बात है, दोनों है तो अच्छी बात है। एनसीईआरटी में लिखा है, क्या लिखा है? Uh, the enzyme nitrogenase is a MOFE protein that catalyze the conversion of atmospheric nitrogen to ammonia. तो देखो ना, एनसीईआरटी इतना बेवकूफ थोड़ी है। अगर मोलिब्डेनम बेटा तीन बार दिया है तो बेटा इंपॉर्टेंट तो होगा, इंपॉर्टेंट तो होगा। 196 पे भी है, 198 पे भी है, 202 पे भी है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो ठीक है, तो मेरे में से यहाँ तक की कहानी सभी को क्लियर है, बहुत ही आसान सी कहानी है। और आगे की कहानी जो इस बार नीट के पेपर में आया, आप लोगों ने गलती किया, और यहाँ पर थोड़ा सा मैं तलहा की कहानी सुना दूँगा जब कंप्लीट करूँगा कि बेटा कितना कंसंट्रेशन की पढ़ाई चाहिए। और तुम लोगों को लगता है एक तो नया ड्रामा है सर, सिली मिस्टेक हो गया। सिली मिस्टेक मैं मानता ही नहीं हूँ। तुम घर वाले को दिलासा दो, झूठ बोलो घर वालों को कि सिली मिस्टेक हो गया ना। ये बेटा सिली मिस्टेक नहीं, तुम्हें नहीं आता है तो तुम एक्सेप्ट क्यों नहीं करते? अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करना सीखो। तुम्हें नहीं आता था, नहीं बना, जिसे आता था उसने बेटा 100% किया। जैसे मैं तलहा वाला बताऊँगा, यहाँ देखो एनसीईआरटी में बेटा नाइट्रोजिनेस का फिगर बनाया है, ये बेटा नाइट्रोजिनेस का फिगर है, बस उन्होंने फिगर को उल्टा बनाया, मैंने बेटा सीधा बना दिया, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी उन्होंने उल्टा बनाया, ठीक है, 203 पे फिगर बनाया, बोले हाँ सर नाइट्रोजिनेस का ये फिगर, ये एंजाइम ई फॉर एंजाइम, और ये बेटा सबस्ट्रेट है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन N2, N2 आया, ट्रिपल बॉन्ड है, बाइंड कर, N2 substrate, enzyme nitrogenase.
अब क्या करना है? ध्यान से बेटा स्टेप को गड़बड़ मत कर दीजिएगा अपने मन से। चार स्टेप में होगा, ध्यान से सुन लीजिए। कितने स्टेप? चार स्टेप। तो ध्यान से, आधे बच्चे बोल रहे सर, चार स्टेप कहाँ से पढ़ेंगे? चार पढ़ना पड़ेगा। क्वेश्चन आया, मैं क्या कर सकता हूँ? जिन्होंने तीन पढ़ा, गलत करके आया आंसर। जिन्होंने बेटा तीन पढ़ा था स्टेप, गलत हो गया उनका आंसर। इसलिए चारों पढ़ना चाहिए। सबसे फ़र्स्ट स्टेप यहाँ पर बेटा दो इलेक्ट्रॉन आए और दो प्रोटॉन आया। दो इलेक्ट्रॉन आए, दो प्रोटॉन आया। यानी ओवरऑल कहे तो एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल आया। दो इलेक्ट्रॉन और दो प्रोटॉन, हाइड्रोजन तो कह सकते हो ना? हाँ दो इलेक्ट्रॉन, दो प्रोटॉन, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। अब देखिए यहाँ क्या हुआ, ये नाइट्रोजनस एंजाइम, ये N2, N2 में तीन ट्रिपल बॉन्ड थे बेटा, एक या तीन कोवैलेंट बॉन्ड थे, ट्रिपल बॉन्ड था, कोवैलेंट बॉन्ड थे तीन, एक कोवैलेंट बॉन्ड टूट गया और यहाँ से बेटा जुड़ गए हाइड्रोजन और हाइड्रोजन। एक कोवैलेंट बॉन्ड बेटा टूट गया, ये स्टेप नंबर वन है। स्टेप नंबर वन, एक कोवैलेंट बॉन्ड को आपने तोड़ दिया। ध्यान से सुन लीजिए, यहाँ बेटा एन ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ एक कोवैलेंट बॉन्ड टूटा और कोवैलेंट बॉन्ड की जगह यहाँ हाइड्रोजन और हाइड्रोजन आ गए। Step one clear. Second step number two, यहाँ बेटा दो इलेक्ट्रॉन और बेटा यहाँ आ गए दो proton, they have the two electron और टू प्रोटॉन। सेम बेटा सेम कहानी, यानी हाइड्रोजन जुड़ गया, H2 जुड़ा। स्टेप नंबर टू क्या होगा, कहानी को सुनिए, कहानी को सुनिए। फिर से एक कोवैलेंट बॉन्ड टूटेगा, तीन थे स्टेप वाइज, अब दो टूट गए। पहले क्या जुड़ा था, इधर हाइड्रोजन इधर हाइड्रोजन, फिर से एक कोवैलेंट बॉन्ड टूटा, इधर हाइड्रोजन इधर हाइड्रोजन, यानी बने क्या, एन, दो कोवैलेंट बॉन्ड टूट चुका है, इधर से एच एच, फिर से एच और एच। अभी बेटा जोश में मत आइएगा ना तो बेटा आंसर गलत आ जाएगा, जोश में नहीं आना है, अभी चलने दीजिए कहानी को, आराम से चलने दीजिए। अब तीसरे स्टेप की तरफ बढ़े, फिर से सेम कहानी, दो इलेक्ट्रॉन दो प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन दो प्रोटॉन, यानी इक्विवेलेंट टू हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। अब तीसरे कोवैलेंट बॉन्ड को तोड़ने की बात चल रही है, तीसरे कोवैलेंट बॉन्ड को तोड़ दीजिए, तोड़ देते हैं, तोड़ देते हैं।
अब क्या हुआ? एन तीनों कोवैलेंट बॉन्ड टूट गए, इधर से जुड़ गया हाइड्रोजन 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 बन गया बेटा अमोनिया, बन गया बेटा अमोनिया। तुम्हें लग रहा है स्टेप कंप्लीट हो गया बेटा, भूल में मत रहिएगा। तुम्हें लग रहा है स्टेप कंप्लीट हो गया, भूल में मत रहिए अभी। अभी चलने दीजिए, कहानी चल रही है बेटा, चलने दीजिए, ज़्यादा दिमाग मत लगाइए। स्टेप नंबर तीन भी कंप्लीट। अब बेटा स्टेप फोर में जाएगा। तुम बोले, सर स्टेप फोर क्यों? अमोनिया तो बन चुका है। सर स्टेप फोर क्यों? अमोनिया तो बन गया ना। नहीं बच्चे, अभी एक बाई प्रोडक्ट बनना ज़रूरी है। तुम यहाँ पर रोक लो, लेकिन यहाँ पर चौथा स्टेप भी होता है। यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन और दो प्रोटॉन वापस से आएँगे, चौथा स्टेप भी होगा, यानी हाइड्रोजन फिर से जुटेंगे। सर हाइड्रोजन अब क्यों जुटेगा सर? ऑलरेडी ये आपका नाइट्रोजिनेज एंजाइम है, वो सर दो अमोनिया तो बना दिया है, दो अमोनिया तो सर बन चुके हैं। सुनो तो, दो अमोनिया बन गई, अच्छी बात है, लेकिन एक बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में हाइड्रोजन भी बनता है, एक बेटा हाइड्रोजन भी बनता है। तो टोटल बेटा चार स्टेप में कंप्लीट होता है। इस साल के पेपर में क्वेश्चन यही तो आया था। क्वेश्चन क्या था, ध्यान से सुनिए, चारों स्टेप को पढ़िए। चारों स्टेप के बाद देखिए बेटा, एक इंटू एक इंटू, ध्यान से सुनिएगा, टोटल कितने स्टेप? चार। एक स्टेप में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे स्टेप में दो इलेक्ट्रॉन चार, तीसरे स्टेप में दो इलेक्ट्रॉन छह, एंड the fourth step दो इलेक्ट्रॉन आठ। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन? आठ। लिख दीजिए एट इलेक्ट्रॉन। आठ स्टेप हुआ, हर स्टेप में दो प्रोटॉन भी थे, तो हो गए बेटा आठ प्रोटॉन। अगर तुमने तीन स्टेप मान के पढ़ा होता तो एट इलेक्ट्रॉन एट प्रोटॉन नहीं लिखते, छह लिखते ना। लेकिन रियल में चार स्टेप में हुआ है, बाई प्रोडक्ट भी बनता है, और बाई प्रोडक्ट वाले हम लोग भूल जाते हैं। तो चार स्टेप में हुआ आठ इलेक्ट्रॉन आठ प्रोटॉन। एक इलेक्ट्रॉन जब बेटा N2 में डाला जाता है, दो एटीपी खर्च होते हैं। सुनो वापस से, एक इलेक्ट्रॉन जब ऐड करोगे तो दो एटीपी खर्च होता है। तो आठ इलेक्ट्रॉन आपने ऐड किया है तो बेटा 16 एटीपी खर्च हो जाएँगे, 16 एटीपी खर्च हो जाएगा। इसलिए इंपॉर्टेंट है ना, तो बेटा तुम्हारे अकॉर्डिंग तो छह इलेक्ट्रॉन होता तो 12 एटीपी खर्च होते। तो यहाँ पास एट इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन को ऐड करने में दो एटीपी खर्च होता है।
तो आठ इलेक्ट्रॉन है, सोलह एटीपी। अब देखो क्या बना, अब कहानी क्लियर है। अब बेटा बन गए टू मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया, दो मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया इस साल के पेपर में आया। लेकिन अमोनिया के अलावा बने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में। इसके अलावा बना बेटा हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में, जो मैक्सिमम बच्चे ने लिखना छोड़ दिया। सबने लिखा N2 से अमोनिया बनता है, सबको आता है, तुम बेवकूफ हो। एनसीईआरटी में साफ लिखा है कि बेटा अमोनिया के अलावा वहां पास एनसीईआरटी में देखो हाइड्रोजन भी बना है, तुमने छोड़ा, तुम्हारी मार्क्स गए पांच नंबर। और आगे सर सिली मिस्टेक हो गया, बट क्या सिली मिस्टेक, एनसीईआरटी का साफ लाइन है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल भी बनता है, अमोनिया बनता है, ये कौन नहीं मालूम है किसी। N2 से अमोनिया बन गया, बन गया। अब सोचो, अब 18, ए, कितने एटीपी थे, 16 एटीपी। एटीपी टूटा तो 16 एडीपी बने, एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट। एटीपी टूटता है तो क्या बनता है, एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट, और बनेंगे 16 इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, जिसे पीआईएनसीईआरटी लिखेगा। तो इक्वेशन में बेटा गड़बड़ मत कीजिएगा, इक्वेशन को वापस से सीख लीजिए, गड़बड़ नहीं कीजिएगा इक्वेशन में। इक्वेशन से हमेशा क्वेश्चन आता है और आप गड़बड़ करते हो। क्या बोला, एक मॉलिक्यूल ऑफ नाइट्रोजन, कितने इलेक्ट्रॉन, चार स्टेप में हुआ आठ इलेक्ट्रॉन, चार स्टेप में हुआ आठ प्रोटॉन, और एक इलेक्ट्रॉन डालने में दो एटीपी, आठ इलेक्ट्रॉन डालने में सोलह एटीपी। क्या बना बच्चा इससे, बोलिए क्या बना? तो बोले सर दो मॉलिक्यूल अमोनिया बन गया, ठीक है, और बेटा बाई प्रोडक्ट में हाइड्रोजन बन गए, बाई प्रोडक्ट में बेटा हाइड्रोजन बन गए, बाई प्रोडक्ट में हाइड्रोजन बन गए। अब 16 एटीपी टूटा, 16 एटीपी टूटे तो 16 बटा एडीपी बना, एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट, और 16 बेटा बन गए इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ठीक है। यही इक्वेशन गिवन है, यही इक्वेशन बेटा गिवन है, और इस साल इससे पेपर में क्वेश्चन आ गया, और बेटा ये बोला गया कि ये बेटा डिफिकल्ट क्वेश्चन था, बोला गया बेटा ये डिफिकल्ट क्वेश्चन था। अब देखो, तो मैंने सभी से बात की, रीतिका से भी पूछा, ठीक है, तलहा से पूछा कि तुमने कैसे कर दिया भाई, इसमें तो सभी लोग ट्रैप हो गए, सभी बच्चे ने ऑप्शन बेटा केवल अमोनिया किया था, तुमने बेटा हाइड्रोजन भी क्यों किया? सभी बच्चे ने अमोनिया किया, अमोनिया तुम्हें भी करना था, तो तुमने हाइड्रोजन भी क्यों किया? बाई प्रोडक्ट वाला याद था।
तो पूछ लेना, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये तलहा से पूछना, तलहा, ठीक है। उसने बोला सर कि जब आपने 2018 में मुझे एचसीसी में पढ़ाया था, हाँ ये बेटा तुम्हारा एक सीनियर ही था वो, हमदर्द में मैंने पढ़ाया था बेटा 2018 बैच में। तो सर बेटा जब आपने इक्वेशन लिखा था सर ना, तो आपने ये जो आपने बाई प्रोडक्ट हाइड्रोजन लिखा था ना, उसे रेड मार्क से कवर कर दिया था। मुझे क्या याद है, मुझे थोड़ी ना याद है, मैं बताने के टाइम में बेटा इंपॉर्टेंट लगता है मैं घेर देता हूँ। बोले सर मुझे याद था कि सर आपने रेड मार्क से लगाया था और बोला था कि ये बेटा बाई प्रोडक्ट बनाना जरूरी है, आधे बच्चे भूल जाते हैं ये बाई प्रोडक्ट बनाना, और यही क्वेश्चन आ गया तो मुझे स्ट्राइक करी, तो मैंने अमोनिया के अलावा हाइड्रोजन भी आंसर में कर दिए, बाकी रितिका वितिका ने गलत किया, बाकी बच्चों ने बेटा गलत किया, ठीक है। तो इसलिए बेटा इस लेवल की तैयारी होनी चाहिए। सेकंड, जो अगले साल पूछा जा सकता है, जो मुझे लग रहा है इंपॉर्टेंट है, अगले साल मुझे ये लग रहा है इंपॉर्टेंट है कि बेटा जो आपने N2 से कितना अमोनिया बनाया, 2NH3 बनाया। अगले साल अगर क्वेश्चन पूछ दे एक मॉलिक्यूल अमोनिया बनने में कितने एटीपी खर्च, अगर ये क्वेश्चन अगले साल पूछ दे एक मॉलिक्यूल बनने में कितने एटीपी खर्च, आप तो रट्टा मार के बैठ गए सोलह एटीपी, सोलह एटीपी, सोलह एटीपी। सोचिए बच्चे, क्वेश्चन क्या पूछे, दो मॉलिक्यूल नहीं पूछे, एक मॉलिक्यूल पूछे, और आप बेटा मस्त रट्टा मार कर कर गए हो सोलह एटीपी, और क्वेश्चन है एक मॉलिक्यूल का आया बेटा तो आठ एटीपी करके आइएगा, बाद में मत मुझे बोलिएगा सर सिली मिस्टेक हो गया सर, दो मॉलिक्यूल नहीं दिखा था, मुझे लगा दो मॉलिक्यूल, आंसर में एक मॉलिक्यूल था। बेवकूफ हो ये बेटा, ये तुम्हारी बेवकूफी है ना, पढ़ने नहीं आता है वन या टू, तो बोले सर सिली मिस्टेक क्या होता है, ठीक है बेटा। प्रैक्टिस तो ऐसा होना चाहिए कि ताला से जब तुम पूछोगे तो बेटा उसने पूरा पेपर ना दो घंटे में कर दिया था, तीन घंटे का पेपर दो घंटे में बना करके बेटा बैठ गया, ये रिकॉर्डेड है उसका, ये बेटा आ, NEET super-30 वाला जो यूट्यूब है उस पर रिकॉर्डेड है ये कि उसने दो घंटे में अपने पेपर को कंप्लीट कर लिए थे। इस लेवल की उसकी तैयारी हो चुकी थी, यानी इस लेवल का उसे एक एक कॉन्सेप्ट आ चुका था ना। तो बेटा आपका एक्सपेक्टेशन वही होना चाहिए, एनसीईआरटी को इतना माइन्यूट पढ़े कि आपको एक एक चीज क्लियर हो। एक पूछा तो आठ करेंगे, दो पूछा तो सोलह करेंगे, ठीक है। सेकेंड, नाइट्रोजन फिक्सेशन बेटा सिम्बायोटिक प्रोसेस है, बैक्टीरिया प्लांट मिलकर के कर रहे हैं ना। तो प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम ये है बच्चा, कौन है भाई कि सो के देख रही है ये? अब ऐसा ऐसा मैं क्या कर सकता हूं, यहाँ देखो ध्यान से, अब आराम से बेड पे सो करके देखिएगा और अगले साल बोलिएगा सर सिली मिस्टेक हो गया तो मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। तो मेरा कोई जिम्मेदारी नहीं बनता कि बेटा तुम्हें डॉक्टर बनाने का। यहाँ देखो अब ये आएगा कि बेटा नाइट्रोजन फिक्सेशन तो एक्टिव प्रोसेस है, 16 एटीपी चाहिए, एक N2 को अमोनिया में कन्वर्ट करना है, उसके लिए 16 एटीपी चाहिए। एटीपी कहां से आएगा? ये बेटा एटीपी आएगा कहां से? तो पेज नंबर 204 का बेटा फर्स्ट लाइन है, पेज नंबर 204 का फर्स्ट लाइन है कि जो एटीपी चाहिए बेटा वो देगा होस्ट अपने रिस्पिरेशन के थ्रू। आंसर बेटा होस्ट रिस्पिरेशन, आंसर बेटा होस्ट रिस्पिरेशन। बैक्टीरिया थोड़ी देगा यार, बैक्टीरिया थोड़ी देगा, प्लांट को जरूरत है, प्लांट रिस्पिरेशन करेगा और ये 16 एटीपी प्रोवाइड करेगा। तो आंसर करके आइएगा होस्ट रिस्पिरेशन से आएगा। एनसीईआरटी में लिखा है, आपने रट्टा मार लिया कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में सोलह एटीपी चाहिए, ये एटीपी बैक्टीरिया नहीं देगा, प्लांट देगा। आपने रट्टा मार के गए और मैं अभी आंसर को गलत कर रहा हूं। आपने क्या पढ़ा बेटा? नाइट्रोजन फिक्सेशन में जो 16 एटीपी आते हैं वो बेटा प्लांट देता है। अब क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा ट्रैप कराता हूं, आप 100% ट्रैप हो जाओगे। बोले ठीक है। अगर मैं क्वेश्चन पूछूं कि एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है एजोटोबैक्टर, एजोटोबैक्टर पिछले क्लास में बताया था, ये बेटा फ्री लिविंग है और नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है फ्री लिविंग फॉर्म में। बताइए बेटा एजेटोबैक्टर को एक N2 को अमोनिया में कन्वर्ट करने के लिए कितना एटीपी चाहिए? चलिए आंसर दीजिए, लिखिए, टाइप कीजिए, मैसेज में जाइए और मुझे बताइए एजेटोबैक्टर को N2 से अमोनिया बनाना है तो बेटा कितने एटीपी की रिक्वायरमेंट होगी? आप बोलिएगा बेटा 16 करेक्ट है। अगर मैं पूछ दूं ये 16 एटीपी का भरपाई कौन करेगा, ये 16 एटीपी बेटा कहां से आएंगे, क्या आंसर कीजिएगा? चलिए हाँ बोलिए, ये बेटा 16 एटीपी कौन देगा? प्लांट, बैक्टीरिया, कौन देगा? तो सलोनी ने लिखा है respiration of the host cell, Jaya ने लिखा है प्लांट, अंशुता ने लिखा है प्लांट, एमडी आसिफ ने लिखा है प्लांट। सबका आंसर गलत है, सबका आंसर गलत है। कोई तो बेटा सही आंसर दे दो, ठीक है। शीतल ने थोड़ा सा आंसर सही किया है, सना यासिन नहीं, वो तो एरोबिक नेचर का होगा। बैक्टीरियल रिस्पिरेशन हसनैन का केवल सही है। मान लो बेटा बैसिलस बैक्टीरिया जो एनारोबिक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बेटा ये तो फ्री लिविंग है ना, ये प्लांट के साथ रहते ही नहीं है, प्लांट क्यों देगा? अरे थोड़ा दिमाग का खोपड़ी खोलो। अरे बेटा सिम्बायोटिक बैक्टीरिया है, जब लेग्यूम प्लांट में जाएगा तो लेग्यूम प्लांट इसे दे देगा, लेकिन तुम तो बेटा फ्री लिविंग हो, बैसिलस रोडोस्पायरुलम, क्लोस्ट्रीडियम, तुम तो बेटा फ्री लिविंग हो, तुम प्लांट के साथ तो रहते ही नहीं, नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रहे हो ना, तो एटीपी बेटा तुम खुद से बनाओगे ना कि प्लांट ला के देगा? तुम्हें मैंने क्या क्लू दिया, फ्री लिविंग यहाँ क्वेश्चन में लिखा हुआ है, तो बेटा थोड़ा तो ब्रेन, दिमाग बेटा खोलो, ये कौन सा बड़ा बात है? मैंने क्या बोला कि जो बेटा फ्री लिविंग है, तो जाहिर सी बात है अगर फ्री लिविंग है तो किसी प्लांट से अटैच नहीं है, अगर प्लांट से अटैच नहीं है तो प्लांट क्यों देगा? बेटा मिट्टी में तुम अकेले बैठ के नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रहे हो तो उसका भी भरपाई यही करेगा क्या? आंसर बेटा ये एटीपी जो फ्री लिविंग फॉर्म में है वो बैक्टीरिया के रिस्पिरेशन से आएगा। अगर आप सिम्बायोटिक करते हो तो प्लांट के रिस्पिरेशन से आएगा। किसे किसे समझ में आया? किसे किसे बेटा समझ में आया ये कहानी? तो तुम्हें क्या लगता है एनसीईआरटी पढ़ लिया और क्वेश्चन सेट कर दिया, सिली मिस्टेक करके आगे? छोटा सा चीज है, नहीं पढ़ोगे नहीं बनेगा। लाख तुम बेटा रट्टा मार लो, लाख तुम एनसीईआरटी पढ़ लो, लेकिन बेटा लॉजिकल थिंकिंग नहीं रहेगा, नहीं बनेगा। छह सात क्वेश्चन बेटा लॉजिकल होते हैं, डॉक्टर बनने वाले हो, ऐसे ही थोड़ी ना क्वेश्चन कुछ भी पूछेगा। पाँच छह क्वेश्चन बेटा बड़ा डिसाइडिंग होते हैं। वो क्वेश्चन जो थॉट बेस होता है वो बनाता है, वही क्वालिफाई करता है। अब समझ में आया? और जो तुम्हारा स्टडी मटेरियल है जो मैंने भेजा है उसमें साफ लिखा है बेटा, साफ लिखा है कि अगर फ्री लिविंग फॉर्म में है तो एटीपी खुद बैक्टीरिया बनाएगा, अगर सिम्बायोटिक है तो बेटा प्लांट देगा। ये उसमें लिखा है, एनसीईआरटी में नहीं लिखा है। लेकिन आप तो बेटा हाँ रट्टा सर प्लांट रिस्पिरेशन तो लिखा था सर, होस्ट रिस्पिरेशन, लो अब बाबा, दूसरा दिन आके माथा पीट लोगे, सर लगता है एनटीए वाले ने आंसर गलत दिया है, आकाश वाले का सर आंसर की में प्रॉब्लम है। बेटा प्रॉब्लम तुम में है, उस आंसर की में प्रॉब्लम नहीं है बेटा, प्रॉब्लम तुम में था। चलो ठीक है, एंड द लास्ट वन, ये सब ट्रैप किया जाता है, फंसाने के लिए क्वेश्चन होता है। मैंने बोला ना एनसीईआरटी लेवल का भी क्वेश्चन अगर बना दिया जाए ना तो ट्रैप करना कोई डिफिकल्ट काम नहीं है। चलो देखो ध्यान से, सेकंड एनसीईआरटी कहता है बेटा ये आपका लेग्यूम प्लांट, आ, एक मिनट थोड़ा सही से बना दूँ। यहाँ देखिए ये बेटा एपिडर्मिस, ये बेटा कॉर्टेक्स, ध्यान से सुनिएगा कॉर्टेक्स, ठीक है, और ये बेटा रूट हेयर। ध्यान से देखिए, जब तक बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया बेटा ग्रीन कलर का राइजोबियम है, जब तक बेटा ये मिट्टी में अकेले, ध्यान से सुनना, राइजोबियम बैक्टीरिया बेटा मिट्टी में अकेले है, फ्री लिविंग फॉर्म में क्या है बेटा? फ्री लिविंग फॉर्म में है। तो ये बैक्टीरिया बेटा एरोबिक रिस्पिरेशन करना पसंद करता है। याद रखना, जब राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया फ्री लिविंग फॉर्म में है, मिट्टी में अकेले है, ये एरोबिक रिस्पिरेशन करना पसंद करता है। कैसे बेटा? एरोबिक। अब सोचो, ये बैक्टीरिया बेटा एरोबिक रिस्पिरेशन कर रहा है, यानी ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कर रहा है, ऑक्सीजन इसके बॉडी में अंदर जा रहा है, ऑक्सीजन अंदर जा रहा है। अगर एरोबिक है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये कर रहा है, तो क्या बेटा नाइट्रोजिनेस काम करेगा? बोले सर नाइट्रोजिनेस तो सेंसिटिव है सर ऑक्सीजन को लेकर के, तो ये बेटा नाइट्रोजिनेस काम नहीं करेगा। नाइट्रोजिनेस काम नहीं करेगा तो नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं होगा। तो जब तक बैक्टीरिया फ्री लिविंग फॉर्म में रहता है उसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं होते। ये एनसीईआरटी कहती है बेटा। It is interesting that, it is interesting that जब तक rhizobium bacteria free living form में मिट्टी में रहेगा वो नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता, क्योंकि वो एरोबिक नेचर है। एरोबिक है, क्यों एरोबिक है? एटीपी ज्यादा मिलेगा, 38 एटीपी मिलते हैं एरोबिक में, सभी को चाहता है एरोबिक करना। लेकिन जब ये राइजोबियम बैक्टीरिया नोड्यूल में इंटर कर जाएगा, नोड्यूल में इंटर कर जाएगा, they will switch, nodule के अंदर इंटर कर जाएगा तो वो अपने आप को स्विच करना पड़ेगा, क्योंकि नोड्यूल्स अंदर में कैसा एनएरोबिक है। नोड्यूल में जाकर के राइजोबियम अपने नेचर को स्विच कर लेगा एंड ये राइजोबियम बेटा नोड्यूल्स के अंदर हो जाएगा एनएरोबिक। बोले सर क्यों, सर क्यों? अगर अभी भी बेटा एरोबिक रहा ऑक्सीजन का डिमांड करेगा, और ऑक्सीजन का जब डिमांड करेगा तो नाइट्रोजिनेस काम नहीं करेगा और नाइट्रोजिनेस एक्टिव नहीं रह पाएगा। सोचिए बच्चा, इसलिए मजबूरी है कि बाहर रहो तो एरोबिक करना, और बेटा जब नोड्यूल्स के अंदर चले जाओ अपने आप को स्विच कर लो, क्योंकि अंदर में एनारोबिक कंडीशन क्रिएट किया गया, मर मत जाना। बोले सर हम तो एरोबिक है, तो बेटा वहाँ लेग हीमोग्लोबिन सारा ऑक्सीजन हटा देगा। ऑक्सीजन स्कैवेंजर कौन है? ऑक्सीजन स्कैवेंजर कौन है? तो बोले सर लेग हीमोग्लोबिन, उसने ऑक्सीजन हटा दिया, तो बेटा अब एनारोबिक कंडीशन हो जाएगा, तब तो तुम मर जाओगे ना। इसलिए वो एरोबिक से अपने आप को स्विच कर लेता है एन एरोबिक कंडीशन में। ये एनसीईआरटी में लिखा है बच्चा, मैं पढ़ देता हूँ, शायद तुम लोगों को नहीं मिला होगा। पेज नंबर 203 पे देख लो किसे किसे मिला।
एनसीईआरटी लिखता है बेटा, it is interesting to note, it is interesting to note that these microbes lives as aerobes. ये माइक्रोब्स एरोबिक में रहना पसंद करते हैं अंडर फ्री लिविंग कंडीशन, यानी फ्री लिविंग कंडीशन में नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं होता है, where nitrogenase is not operation. समझ में आया? एरोबिक है, ऑक्सीजन लेगा, बॉडी में ऑक्सीजन जाएगा, नाइट्रोजिनेस इनएक्टिव हो जाएगा। But during nitrogen fixing event, जब वो नोड्यूल में इंटर करेगा, दे बिकम एनएरोबिक, वो एनएरोबिक में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, क्यों? Thus protecting the nitrogenase enzyme, क्योंकि उसे अपने नाइट्रोजिनेस को बेटा एंजाइम को प्रोटेक्ट करना है। अब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जिंदा नहीं रहेगा, नहीं मांगेगा ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन मांगेगा नाइट्रोजिनेस फिर से काम नहीं करेगा। तो अपने आप को स्विच कर लिया एनारोबिक कंडीशन में, बिना ऑक्सीजन का आप जिंदा रहेंगे, क्योंकि नाइट्रोजिनेस फंक्शन कर सके। तो आप बताओ बेटा, ये आज का तुम्हारा पार्ट कंप्लीट हो गया। ठीक है सर, तो कोई भी aerobic bacteria free living condition में N2 fixation नहीं कर पाते, एजोटोबैक्टर करता है, बिजरनिकिया करते हैं, उनके अंदर स्पेशल मैकेनिज्म होता है नाइट्रोजिनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए। एरोबिक कंडीशन में करेंगे नाइट्रोजन फिक्सेशन, लेकिन उन्हें उस नाइट्रोजिनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए उसके पास स्पेशल मैकेनिज्म पाया जाता है, जो मैकेनिज्म राइजोबियम के अंदर नहीं है। एजेटोबैक्टर में पढ़ना, थोड़ा गूगल पे सर्च करके थोड़ा सा इस पे रिसर्च करना कि why aerobic bacteria perform nitrogen fixation in presence of oxygen. बड़ा इंटरेस्टिंग आंसर है, ऐसे ग्रेजुएशन में ये पढ़ाया जाता है। चलो ठीक है, तो किसे किसे क्लियर हो गया? और सेकेंड दो तीन चीजें मैं बता रहा हूं, तो जो बच्चे आ, क्लास को अगर सीरियस नहीं ले रहे हैं तो कोई नहीं, उनका तो मैं कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि अब आ, अगले हफ्ते से बेटा ये रिकॉर्डेड यूट्यूब पे नहीं जाएगा, फिर फायदा क्या है? फिर बेटा फायदा क्या है? फिर तो तुम टाइम पास में आए, मूड किया, पढ़ा, फिर गए, सामने देख लिया। तो ये बच्चा मैं बोल दे रहा हूं कि ये शायद ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर तक, ट्वेंटी फिफ्थ के बाद में ये रिकॉर्डेड फॉर्म नहीं जाएगा। हाँ, मैं रिकॉर्ड करके अपने कंप्यूटर पे रखूंगा, एडवर्स कंडीशन में जरूरत हुआ तो मैं तुम्हें पासवर्ड दे दूंगा, पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा, वो तुम देख सकते हो ना। लेकिन बेटा ये सभी के लिए अवेलेबल है, फिर नहीं होगा। बाकी मेरे पुराने वीडियोस है वो देखिए, ये वाले बेटा वो क्रैश कोर्स के थे, आराम आराम से फटाफट पढ़ा दिया। इसमें मैं बहुत डिटेल से एक एक क्वेश्चन को निकाल करके, अगर तुम देखोगे पूरा मॉड्यूल को मैंने कवर किया आज, और पूरा बेटा एनसीईआरटी को कवर किया। कोई भी क्वेश्चन अब ऐसा हो ही नहीं सकता जो छूट जाए।
तो ये इसलिए क्लासेस को बेटा ऑनलाइन में सीरियस लेना है। एडवर्स कंडीशन में मैं डाल दूँगा पासवर्ड प्रोटेक्टेड, लेकिन ये सभी के लिए अवेलेबल नहीं होगा। अभी है, एक दो चैप्टर तक करते हैं, उसके बाद में क्योंकि आप बेटा तब तक सीरियस नहीं रहोगे, फिर लगेगा रिकॉर्डेड देख लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। बहुत सारे बच्चे आते ही नहीं कि उनके रात में बेटा उन्हें मिल जाता है वीडियोस, तो फिर बेटा हमारा तो कबाड़ा उड़ जाएगा। एल का टेस्ट सीरीज कैसे ज्वाइन करते हैं? आ, मेरे में से आसान है, अभी मत करो। हाँ एल एन उसके टेस्ट सीरीज पे मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ। देखो।